आज कल सब लोग कार क्रेस से गुजर रहे हैं, क्योंकि कुछ गाडिया इतने ब्यूटिफुल, बेट टेकिंग, स्पेक्टेक्टिलर और मार्वलिस होती हैं गाडियों के शौकीन ही सिर्फ महंगी से महंगी गाडिया आखें बंद करके खरीदते हैं वैसे तो लिमिटेड एडिशन वाली गाडिया बहुत महंगी होती हैं, बर कुछ गाडिया सिर्फ खरीदने वालों के लिए ही बनाई जाती हैं जिसकी कीमत सुन कर हम सिक उसे देखी सकते हैं तो चले दोस्तों आज हम आपको 2019 की सबसे कीमती गाडिया बताते हैं तब शुरू करने से पहले हमारे चानल से लेटिस्ट अपडेट पाने के लिए हमारी चानल आपसकाई गूरू को सबस्क्राइब करना ना भूले वेरान सुपरकास के बाद बुगाती के सबसे लेटिस्ट कार बुगाती शिरॉन की कीमत 2.7 मिलियन डॉलर फिलहाल है पर अंदाजा लगा रहे है कि जब यह मार्केट में आएगी तो इसकी कीमत at least 3 मिलियन डॉलर हो जाएगी इसके बनाने वालों ने इसे world's most powerful, fastest, most luxurious and most exclusive production सुपरस्पोर्स कार बोल रहे है इसकी स्पीड है 268 मिटर्स पर आवर जो की वेरॉन मॉडल की fastest कार से बहुत जाद है और उसकी स्पीड 261 मिटर्स पर आवर कम की गई है रोग टेस्ट के लिए पर अब तक इसकी original स्पीड टेस्ट करना बाकी है पगानी हुएरा पगानी हुएरा के बाद पगानी हुएरा BC पगानी की सबसे महंगी गाली है इस गाली को इसके इटैलिन इंवेस्टर बेनी सियोला के नाव से रखा है वो फरारी के शौकिन कलेक्टर और पगानी के बहुत करीबी दोस्त भी है BC के पास न्यू रेड ट्रेक्स, साइट ट्रेक्स और नए एरो फीचर्स भी है और इसकी कीमत है डॉलर 2.8 मिलियन डॉलर फरारी पिनिन फरीना सर्जियो वैसे तो यह गाली का कॉंसेट 2013 में ही बनाया था और इसके सब 6 मॉडल्स ही बने है इस गाली को the legendary Italian design house भी कहा जाता है और इसकी कीमत 3 मिलियन डॉलर है इस गाली के handmade units, unique features और no roof features इसे अलग दिखाती है इस गाली की सबसे मज़दार बात यह है कि इसके manufacturers ने इसके मालिकों को चूस किया है Aston Martin Valcair वैज़ तर Aston Martin Valcair का price अब तक final नहीं हुआ है पर इसका estimated price dollar 3.2 million है इस गाली को Red Bull's expensive and award-winning sports cars in the Formula 1 tracks कहा गया है Limited Edition Bugatti Veyron by Masori Vivier Bugatti Veyron को 4 बार upgrade किया है और Bugatti की सबसे महंगी और तेज गाली है इसे world का one of the most fastest और coolest गाली में गिना जाता है इस Germany गारी के upgraded features और 253 meters per hour की speed से इसे dollar 3.4 million महंगी बनाती है Lycan Hyperspot Lycan Hyperspot के headlights URM 240 15 karat diamond के बने हैं और तो और इसके LED blades 420 15 karat diamond से बने हैं ये 62 meter चल सकती है 2.8 seconds और 240 meters hours की speed पे इसकी कीमत dollar 3.4 million है और इसके looks बहुत ही जादा awesome है McLaren P1 LM वैसे तो McLaren P1 LM को street legal version of McLaren P1 GTR कहा जाता है इसे US, UK, UAE, Japan के buyers को दिमाग में रख कर बनाया गया है इसके अंदर gold rated engine है जो इसे refined touch देता है और इसका price है dollar 3.6 million Lamborghini Veneno Roadster Lamborghini ने हर किसी का दिल जीता है और 50th anniversary celebrate करने के लिए Veneno Roadster बनाया है Spanish में Veneno का मतलब poison होता है और इसके killer looks और speed इसे poison ना अच्छे से suit करते है इसकी speed 60 meters per hour है in 2.9 seconds वैसे तो इसकी कीवा dollar 4.5 million है और सिफ 9 models बने हैं बन गाड़ी का सबसे बड़ा problem है उसके reselling rate इस गाड़ी को dollar 11 million में resell किया गया है Kenningsack CCXR Trevita Street Legal Production के अंदर सबसे महगी गाड़ी Trevita है जो की real diamond से cover है इसके carbon fiber सच्ची में diamond dust impregnated resin है इसलिए इसका price dollar 4.8 million है पहले इसके सिफ 3 model बनने वाले थे पर carbon fiber production में ज्यादा time लगने के वज़र से लास्ट में सिफ 2 बनाये गए Sweptail by Rolls-Royce इसकी कीमत देख चौपने से पहले बता दू कि ये गाड़ी सिर्फ एक ही है दुनिया में और वो भी special recommendation पर बनाया गया है Sweptail की कीमत $13 million है जैसे की Rolls-Royce luxury गाड़ी बनाने के लिए मशूर है वैसे ही इस गाड़ी के special features और special interior है 2-seater 1920s, 1930s के look के साथ Sweptail को world's most expensive car माना चाह सकता है तो ये थे 2019 के world's most expensive cars अगर आपके पास भी इससे जुड़ी कोई जानकारी है तो हमें comment section में ज़रूर लिखे और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे like, share और comment करें तो अगले वीडियो तक के लिए अलविता दोस्तों धन्यवाद